15 मई साल 1907 को कांतिकारी सुकदेव थापर का जन्मर पंजाब रांत के लुध्याना में हुआ देश के स्वतंत्रता में अमर शहीद सुकदेव का बलिदान अविस्मरनी है साल 1928 में साइमन कमिशन के विरोध में लाला लाजपतराई के निट्रत में शान्तिपून तरीके से विरोध प्रतर्शन हुआ जिसमें अंग्रेज अधिक्षक सांडर्स के आदेश पर हुए लाटी चार्ज में लाला लाजपतराई बोरी तरह से घायल हुए और बाद में उनकी मृत्यु हो गई सुखदेव ने भगत सिंग, राजगुरू, चंदर शेखर आजाद और अन्टी क्रांतिकारी साथियों के साथ मिलकर सांडर्स को गोली मार कर लाला जी की मौत का बदला लिया बाद में सुगदेव सहित अन्नी क्रांतिकारियों पर सांडर्स की हत्या का मुकदमा चला और अन्त में भगत सिंग, सुगदेव और राजगुरों को फांसी की सजा सुनाई गई 23 मार्च 1931 को क्रांतिके सर्वोच शिकर पर पहुँचकर ये महान क्रांतिकारी आजादी के लिए हस्ते हस्ते फांसी के फंदों को चूमकर अमर हो गए